हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra Purohit है और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज से मैं एक नया टॉपिक स्टार्ट करने वाला हूं, that is जो Partial Differential Equation था उसके अंदर कुछ टॉपिक बाकी रह गए थे, जिसके अंदर classification of partial differential equation है एंड इसके अंदर जो हमारे पास heat equation, wave equation and Laplace equation को हम कैसे सॉल्व करते हैं, ये बहुत सारे टॉपिक जो कि अलग अलग टेक्निकल यूनिवर्सिटीज के अंदर पूछे जाते हैं। ये टॉपिक मैंने Partial Differential Equation वाली सीरीज में अपलोड नहीं किए थे, ये बाकी रह गए थे, तो यार मैं वन बाय वन अभी ये करने वाला हूं। तो आज मैं आपके सामने बताने वाला हूं कि classification of partial differential equation के अंदर हमारे पास किस कंडीशन में हमारे पास यहाँ पे इक्वेशन पैराबोलिक होती है या एलिप्टिक होती है या फिर हाइपरबोलिक होती है, ये सब हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सुन, अगर हमारे पास कोई भी Partial Differential Equation आपको इस टाइप की दे रखी जो कि second order partial differential equation है एंड जहां पर स्मॉल are, small S और स्मॉल टी जो होते हैं ये हमारे पास del two u by del x square, del two u by del x del y and del two u by del y square को रिप्रेजेंट करते हैं। अगर हमारे पास यहाँ पे इसको हम आर से डिनोट करते हैं, इसको हम एस से डिनोट करते हैं और इसको हम टी से डिनोट करते हैं। सो सुन, अगर हमारे पास s square minus four r t जो कि हमारे पास स्मॉल आर, स्मॉल एस और स्मॉल टी के कोफिशिएंट होते हैं, अगर इसकी कोफिशिएंट की वैल्यू को हम यहां पुट करें और ये जीरो से बड़ा आता है तो इस टाइप की जो इक्वेशन होती है ये हमारे पास हाइपरबोलिक होती है। अगर s square minus four r t की वैल्यू जीरो के बराबर होती है तो ये इक्वेशन हमारे पास यहाँ पे पैराबोलिक होती है। अगर s square minus four r t अगर लेस देन जीरो होता है तो यहाँ पे हमारे पास इक्वेशन जो होती है वो एलिप्टिक होती है। ये बहुत सारे क्वेश्चन इस Concept पे बेस्ट पूछ लिए जाते हैं, तो मैं आपके सामने कुछ क्वेश्चंस कराता हूं। इसमें हमारे पास अगर ये क्वेश्चन दे रखा है कि लाइक टू you x x, मतलब uh, हमारे पास del two u by del x square and four del two u by del x del y and three del two u by del y square is equal to two, तो हम जानते हैं सुन ये हमारे पास आर होता है, तो इसको हम लिखते हैं two r plus four s plus three t is equal to two. Actually ये होता है जहां पर इसमें जो इसका जो कोफिशिएंट होता है वो कैपिटल आर होता है, इसका कोफिशिएंट हमारे पास कैपिटल एस होता है, इसका कोफिशिएंट हमारे पास कैपिटल टी होता है। अब हम बात करेंगे सुन s square minus four r t की, तो हम जानते हैं सोलह माइनस ये आएगा छः और चौबीस, तो सुन आप देख रहे हैं इसकी वैल्यू हमारे पास नेगेटिव आ रही है, that is less than zero, मतलब ये इक्वेशन हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाएगी, एलिप्टिक हो जाएगी। इसी टाइप से अगर हम इस क्वेश्चन के बारे में बात करें तो सुन यार हमारे पास आर का जो कोफिशिएंट होता है वो कैपिटल आर होता है, इसमें ये कैपिटल एस है और इसमें ये कैपिटल टी। अब इससे कोई लेन देना नहीं, यहाँ पे कुछ भी टर्म लिखा है इससे हमें कोई मतलब यहाँ पे नहीं होगा। तो सुन हम बात करेंगे s square minus four r t के बारे में, तो हम देखेंगे सुन एस की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे क्या आ रही है, x square minus y square और आगे माइनस भी आ रहा है का होल स्क्वायर आ रहा है, माइनस का फोर एंड आर, आर हमारे पास यहाँ पे एक्स वाई है एंड टी की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे आ रही है माइनस एक्स वाई। सो इसकी वैल्यू चेक करेंगे हम, तो हम देखेंगे यहाँ पे ये आएगा x square minus y square का whole square minus minus plus four x square y square. जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा एक्स पावर फोर माइनस का two x square y square plus का four x square y square आ जाएगा, राइट। तो आप देखेंगे सुन यहाँ पे आएगा ये x power four plus y power four plus two x square y square. तो सुन यहाँ पे हमारे पास ये आ जाएगा x square plus y square का होल स्क्वायर। सुन यहाँ पे एक्स और वाई की कुछ भी वैल्यू रख लीजिए जो कि नॉन जीरो, तो सुनिए हमेशा क्या होगा, पॉजिटिव होगा। अगर एक्स और वाई दोनों जीरो जीरो है तो उस वाले केस में जीरो होगा, पर हमारे पास यहाँ पे ऐसा कुछ कंडीशन दे नहीं रखी है, तो यहाँ पे दो केस बन सकते हैं। अगर x और y दोनों जीरो जीरो है तो उस वाले केस में पैराबोलिक हो जाएगी, अगर x और y नॉन जीरो है तो उस वाले केस में ये हाइपरबोलिक होगी। अब नॉन जीरो में नेगेटिव भी हो सकता है और पॉजिटिव भी हो सकता है, क्योंकि अल्टीमेटली यहाँ पे स्क्वायर तो पॉजिटिव ही होगा, चाहे नेगेटिव हो चाहे पॉजिटिव हो। तो इसमें यहाँ पे ध्यान देने की जरूरत है। आगे बढ़ेंगे, इसमें जैसे हमारे पास ये क्वेश्चन दे रखा है तो हम जानते हैं यार ये हमारे पास क्या होगा, कैपिटल आर होगा जो कि स्मॉल वाई स्क्वायर है। इसमें कैपिटल एस की वैल्यू हमारे पास माइनस का टू एक्स वाई एंड टी की वैल्यू एक्स स्क्वायर है। इसमें हम बात करेंगे एस स्क्वायर माइनस का फोर आर टी की, तो एस स्क्वायर हमारे पास का स्क्वायर करेंगे तो four x square y square minus का सुनिए आएगा हमारे पास four x square y square और ये जीरो आ रहा, मतलब ये हमारे पास क्या आ जाएगा सुन पैराबोलिक हो जाएगा, right. This is very important. आगे बढ़ते हैं, अब इसमें कुछ हमारे पास थोड़ी सी इक्वेशन बड़ी हो जाती है, जैसे हमारे पास यहाँ पे टू वेरिएबल की बात करी जा रही थी, जहाँ पे del u by del x आ रहा था, del u by del y आ रहा था, del two u by del x square आ रहा था, del two u by del y square आ रहा था, del two u by del x del y आ रहा था, मतलब आर एस टी हमारे पास यहाँ आ रहा था। अगर हमारे पास यहाँ पे del two u by del z square भी आ जाए, या मतलब एक जेड थर्ड वेरिएबल भी आ जाए और इस टाइप की हमारे पास Partial Differential Equation हो, तो वहां पे हम कैसे पता करेंगे कि यहाँ पे इक्वेशन क्या है हमारे पास, पैराबोलिक है, एलिप्टिक है या फिर हाइपरबोलिक है। तो सुन, जब भी हमारे पास इस टाइप की इक्वेशन आती है तो हम क्या करेंगे, उस इक्वेशन को हम मैट्रिक्स में यहाँ पे कन्वर्ट करते हैं, राइट। सो सुन, इस मैट्रिक्स हम आइगन वैल्यू निकालेंगे और आइगन वैल्यू को हम देखेंगे कि यहाँ पे आइगन वैल्यू किस टाइप के आ रहे हैं। अगर सब के सब आइगन वैल्यू यहाँ पे पॉजिटिव आ रहे हैं या सब के सब नेगेटिव आ रहे हैं तो उस वाले केस में इस टाइप की Partial Differential Equation इलिप्टिक होती है। अगर बाई चांस एक आइगन वैल्यू का साइन अलग आ रहा, बाकी सबका साइन या तो पॉजिटिव है तो एक का नेगेटिव आ जाए, या सब नेगेटिव और एक का पॉजिटिव आ जाए, ऐसे केसेस में हमारे पास इस टाइप की इक्वेशन हाइपरबोलिक होती है। अगर हमारे पास एक भी आइगन वैल्यू जीरो हो जाती है, बाकी हमारे पास सब नॉन जीरो, तो इस टाइप की जो हमारे पास इक्वेशन होती है वो हमारे पास क्या होती है, पैराबोलिक होती है। मतलब at least one eigen value हमारे पास यहाँ पे क्या होनी चाहिए, जीरो होनी चाहिए। ऐसे केसेस में हमारे पास जो इक्वेशन होती है वो क्या होती है, पैराबोलिक होती है। अब आपको बताना चाह रहा हूँ कि जैसे हमारे पास, आपको कैसे पता पड़ेगा कि सर यहाँ पे ये इसका कोएफिशिएंट क्या आएगा, इसका कोएफिशिएंट क्या आएगा, तो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, ये देखो, इसको आप अगर एक्स वन एक्स टू लो, है ना, तो ये वन टू का कोएफिशिएंट हो जाएगा, मतलब उस वाले केस में ये ए वन टू हो जाएगा। अगर मैं बात करूं del two u by Del x one del x one, right. तो सुनिए हमारे पास क्या आएगा, ए वन वन आ जाएगा, राइट। मतलब ये हमारे पास ये वाला कॉफिशिएंट आ जाएगा, इसका कॉफिशिएंट यहाँ वैल्यू आ जाएगी, राइट। मतलब ये वन टू है तो ये आएगा, वन थ्री है तो ये आएगा, टू वन है तो ये आएगा, टू टू है तो आएगा, टू थ्री आएगा। तो जो भी हमारे पास इक्वेशन दे रही है उसके कॉफिशिएंट्स को हम यहाँ लिखेंगे एंड then उसके हम आइगन वैल्यूज को निकालते हैं। मैं कुछ Example देता हूं और Example के थ्रू समझाने की कोशिश करता हूं। सुनिए हमारे पास एक क्वेश्चन दे रखा है और आपको इसको देखना है कि यार हमारे पास ये जो इक्वेशन है Partial Differential Equation जो कि थ्री वेरिएबल की है, ये किस टाइप की है, ये हाइपरबोलिक है, पैराबोलिक है या फिर इलिप्टिक है। तो सुन हम क्या करते हैं यहाँ पे, ये जो भी हमारे पास इक्वेशन दे रखी है, सुनिए वन वन है, मतलब पहला ये वन है और ये भी वन है, तो ये ए वन वन आएगा, तो सुनिए वन आ जाएगा। सुनिए ये हमारे पास वन वन का कोफिशिएंट वन आ रहा है। अगर आपके पास यहाँ पे ऐसा आ जाता है कि you x Y आ रहा होता है, सुनिए ये वन टू मतलब उस वाले केस में यार, पर ऐसा हमारे पास टर्म नहीं आ रही, जीरो हो जाएगा। अगर हमारे पास you x Z आ रहा होता तो यार ये वन थ्री आ जाता, पर ये भी हमारे पास है नहीं। इसी टाइप से अगर हमारे पास यहाँ पे यू वाई एक्स आ रहा होता तो ये भी नहीं आ रहा, तो जीरो हो जाएगा। इसमें हमारे पास यू वाई वाई आ रहा तो इसका कोफिशिएंट हमारे पास ये आ जाएगा, that is one, है ना, तो ये जीरो हो जाएगा। इसमें इसी टाइप से हमारे पास यहाँ पे यू जेड जेड की बात करेंगे तो आएगा, पर ये इक्वेशन को इधर लेंगे तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा you x x, मतलब इसको आ, हम वापस लिखेंगे तो यू जेड जेड, तो सुन ये हमारे पास माइनस वन आ जाएगा यहाँ पे, राइट। तो ये ध्यान देने की जरूरत है। अब हम जानते हैं ये मैट्रिक्स हमारे पास डायगोनल है और जो भी मैट्रिक्स अगर डायगोनल होती है तो उसकी जो भी हमारे पास वैल्यूज होती है, डायगोनल वैल्यूज होती है, वही उसकी आइगन वैल्यू होती है। तो इसकी जो आइगन वैल्यू होगी वो हमारे पास वन, वन एंड माइनस वन आएगी। तो इसमें दो का सेम साइन है और एक का हमारे पास साइन अलग आ रहा, मतलब ये हाइपरबोलिक हो जाएगी, राइट। अगर सबके साइन सेम है तो इलिप्टिक है ना, पर एक भी साइन अगर चेंज हो गया तो उस वाले केस में वो हाइपरबोलिक हो जाएगी, राइट। तो इस तरह से हम इस टाइप के क्वेश्चंस को बहुत इजीली सॉल्व करते हैं। इसमें जैसे हमारे पास ये क्वेश्चन दे रखा, अब इसको लिखना तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। क्या करेंगे, हमारे पास मैट्रिक्स बनाएंगे, यू एक्स एक्स मतलब ये आ जाएगा, इसमें यू वाई वाई तो यार ये आ जाएगा, वाई वाई डायगोनल एलिमेंट आएंगे, जेड जेड मतलब ये आ जाएगा। अब देखो वाई जेड मतलब टू और थ्री आ रहा, तो टू थ्री नंबर का एलिमेंट कौन सा होता है यार, ये होता है, ये वन आ जाएगा। इसमें ये देखो यहाँ पे ये आ रहा है थ्री और ये टू, मतलब थ्री टू नंबर का एलिमेंट आ रहा जो कि हमारे पास ये आ रहा, बाकी सब एलिमेंट हमारे पास यहाँ पे क्या आएंगे, जीरो आएंगे। ये ध्यान देने की जरूरत है। और सुन इस टाइप की जो मैट्रिक्स होती है हमारे पास एक तरह से देखा जाए तो आप इसकी आइगन वैल्यूज निकालेंगे तो यार ये हमारे पास आप इसका डिटरमिनेंट जीरो आ रहा है। सुन देखिए आप वन माइनस वन, देखो ये यहाँ पे इसका जो माइनर आ रहा है इसका डिटरमिनेंट जीरो आ रहा है, और अगर किसी मैट्रिक्स का डिटरमिनेंट जीरो आता है, वैसे आप चेक करोगे तो इसका डिटरमिनेंट जीरो आएगा, मतलब उसकी एक आइगन वैल्यू हंड्रेड परसेंट क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, और एक आइगन वैल्यू जीरो होगी तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, पैराबोलिक हो जाएगा। फिर भी आपको समझ में नहीं आ रहा, नहीं गुरुजी आपका जो कंसेप्ट मेरे को समझ में नहीं आ रहा, तो यार भैया टेंशन मत लो, इसकी आइगन वैल्यू निकाल लो। अगर आपको आइगन वैल्यूज निकालना नहीं आती, गुरुजी हमने जिंदगी में कभी आइगन वैल्यू नहीं निकाली, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आप क्या करो, यहाँ पे आई पे मेरा एक वीडियो है उसको देख लीजिए, बहुत अच्छे तरीके से मैंने समझा रखा है, वहां पे आप समझ सकते हैं कि कैसे हम आइगन वैल्यू निकालते हैं। इसमें जब सॉल्व करेंगे तो ये आएगा वन माइनस लेमड़ा और ये आएगा वन माइनस लेमड़ा का whole square minus one is equal to zero निकालेंगे, इसमें इसकी कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन निकालेंगे, सॉल्व करेंगे तो ये आएगा one minus two lambda plus lambda square minus one is equal to zero. इसमें आप देख रहे हो वन से वन कैंसिल हो रहा है, देन वन माइनस लेमड़ा, इसमें यहाँ से हम लेमड़ा कॉमन निकाल देंगे तो ये आ जाएगा माइनस टू प्लस लेमड़ा आ जाएगा, और जब सॉल्व करेंगे तो इसमें लेमड़ा की वैल्यू एक तो जीरो आएगी, एक वन आएगी और एक टू आएगी।
जीरो यहाँ पे हमारे पास आइगन वैल्यू आएगी, मतलब ये हमारे पास क्या आ जाएगा, पैराबोलिक हो जाएगा। तो इस तरह से बहुत इजीली हम यहाँ पे इस टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। ऐसा ही हमारे पास एक और क्वेश्चन दे रखा है, इसको हम देखेंगे तो you x x मतलब वन वन एलिमेंट है, you to Y Y मतलब टू टू नंबर का एलिमेंट है, जेड जेड मतलब ये हमारे पास ये वाला एलिमेंट है। आप देख रहे हो सुन ये मैट्रिक्स हमारे पास क्या है, एक डायगोनल मैट्रिक्स है, तो इसके जो एलिमेंट होंगे वही हमारे पास क्या होंगे, इसके आइगन वैल्यू होगी। तो वन वन टू इसमें तीनों के तीनों आइगन वैल्यू हमारे पास सेम साइन की आ रही, मतलब ये इलिप्टिक हो जाएगा। आपकी इच्छा है कि नहीं गुरुजी हमें नहीं करना आता है, हमें तो आप निकाल के बता दीजिए आइगन वैल्यू, तो टेंशन मत लो यार, ये हमारे पास क्या आएगी, इसके आइगन वैल्यू हम निकाल लेंगे। टू माइनस लेमड़ा इसको सॉल्व करेंगे, one minus lambda into two minus lambda into one minus lambda minus zero आ जाएगा इज इक्वल टू जीरो। इसको सॉल्व करेंगे तो सुनिए आएगा one minus lambda into two minus lambda into one minus lambda is equal to zero. तो लेमड़ा की वैल्यू हमारे पास वन वन एंड टू आएगा। सुन सब आइगन वैल्यू हमारे पास पॉजिटिव आ रही है या सब की सब नेगेटिव आती है, ऐसे केसेस में हमारे पास इक्वेशन क्या होती है, एलिप्टिक होती है। इस तरह से हम इसको बहुत इजीली यहाँ पे सॉल्व करते हैं। सुन एक क्वेश्चन और समझते हैं, ये हमारे पास क्या आ रहा है, सुन टू वेरिएबल का है, एक्स और वाई वाला ये, तो इसमें वो मैट्रिक्स वाला कंसेप्ट नहीं लगेगा। इसमें यहाँ देखेंगे तो कैपिटल आर की वैल्यू हमारे पास क्या आएगी, x square y minus one आएगा। सुन कैपिटल एस की वैल्यू आ जाएगी माइनस का x y square minus one आएगा, और कैपिटल टी की वैल्यू हमारे पास क्या आएगी, y minus y one y into y minus one हो जाएगी। इसमें यहाँ पे क्या करेंगे, s square minus four r t की वैल्यू निकालेंगे हम लोग, है ना। तो इसमें एस स्क्वायर हमारे पास ये क्या आ रहा है, सुन ये आएगा हमारे पास x square y square minus one का होल स्क्वायर, है ना, माइनस का फोर आर टी तो माइनस का फोर, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो सुनिए आएगा x square y y minus one का होल स्क्वायर आ जाएगा। जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आएगा x square y minus one into y plus one का whole square, square a a square minus b square, तो a minus b into a minus a plus b लिख देंगे, माइनस का four x square y and y minus one का होल स्क्वायर आएगा। इसमें आप चेक करेंगे तो ये आएगा x square y minus one का होल स्क्वायर, कॉमन निकाल दीजिए तो इसमें आएगा वाई प्लस वन का होल स्क्वायर माइनस का फोर वाई आ रहा है। इसमें आप देखेंगे तो ये हमारे पास इसकी वैल्यू आ रही है, तो इसमें आएगा x square y minus one का होल स्क्वायर, इसको खोलेंगे आप तो इसमें y square plus two y plus one आएगा, तो टू वाई में से क्या तो माइनस का फोर वाई, तो सुन ये हो जाएगा वाई माइनस वन का होल स्क्वायर आ जाएगा। तो सुनिए आएगा x square y minus one की पावर फोर आ रही है। सुन ये भी हमारे पास क्योंकि किसी का भी स्क्वायर पावर या इवन पावर है तो हमेशा क्या होता है, पॉजिटिव होता है, और पॉजिटिव है तो ये जीरो से बड़ा होगा। हाँ, पर अगर हमारे पास कभी कभी एग्जाम में ये पूछ लिया जाए कि x is equal to zero और y is equal to one पे इसका बिहेवियर कैसा होगा, तो सुन x is equal to zero और y is equal to one पे ये जीरो हो जाएगा, और ऐसे केसेस में ये हमारे पास क्या आ जाएगा, पैराबोलिक आ जाएगा। अगर ये दोनों नोट इक्वल टू जीरो बोल रहा है कि न तो ये इसके बराबर हो न ये इसके बराबर हो, तो ऐसे केसेस में ये हमारे पास क्या आ जाएगा, सुन hyperbolic हो जाएगा। ये बड़ा इंपॉर्टेंट Concept होता है। सो सुन यहाँ पे एक करेक्शन है, ये y minus one का होल स्क्वायर जो कि मैंने यहाँ बताया, ये बिल्कुल सही आप देख सकते हैं। सो सुन thank you so much. ये पहला लेक्चर आपको कैसा लगा और किस तरह से आपके एग्जाम के लिए हेल्पफुल है, प्लीज कमेंट करके मुझे जरूर बताइए। नेक्स्ट Partial Differential Equation के जितने भी मेरे अपकमिंग वीडियोस है वो मैं लेके आने वाला हूँ। पर अगर आपको यहाँ पे चारपेट मेथड या फिर लैग्रांज मेथड या जो स्टैंडर्ड फॉर्म्स है या फिर जो हमारे पास कांस्टेंट कोएफिशिएंट में सी निकालने में अगर आपको दिक्कत आ रही, पूरी की पूरी प्लेलिस्ट आप यहाँ जाके देख सकते हैं। इसमें अगर आप किसी एग्जाम की तैयारी करें और आपको शॉर्ट ट्रिक सीखनी मैथ्स को लेके, तो इसमें पूरी वीडियोस यहाँ पे अपलोडेड है और नया वाला चैनल को यहाँ जाके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye.